संसार में व्यवहार तो हमें निभाना ही पड़ेगा अगर संसार में बंधे हैं तो, लेकिन हमारा मन कैसा होना चाहिए? ले व्यवहार निभा रहे हैं, सब काम कर रहे हैं, पर मन जो है वो हमेशा भगवान के स्मरण से जुड़ा रहना चाहिए। वो वहां से कभी जो संपर्क है वो टूटना नहीं चाहिए, कनेक्शन नहीं टूटना चाहिए। और अगर ये हम कर लेते हैं तो गृहस्थ धर्म में रह कर के भी हमसे बड़ा कोई साधु नहीं हो सकता। मुझे परिचय पता नहीं है, मैं जानती नहीं हूँ, लेकिन अभी एक परिचय दिया गया था आप श्री का, शायद क्षमा करें अगर मैं गलत हूँ, मजिस्ट्रेट शायद कुछ आप पद संभालते हैं। मैंने सिर्फ सुना है, मुझे नहीं पता आपका जीवन चरित्र, लेकिन जो भैया बोल रहे थे, बता रहे थे और कह रहे थे कि एक साधु जैसा जीवन है। अब बताइए, ये तो सामने की बात कर रहे हैं, इतिहास उठा लो। महाराष्ट्र के जिन भक्तों की हम चर्चा रोज सुन रहे हैं, सेन नाई थे, गोरा कुम्हार थे, रैदास जी जूते सिलते थे, जैनाबाई नामा के घर दिन रात काम, कपड़ा धोना, झाड़ू लगाना, भोजन बनाना, ये सब कार्य करती थी। चोखा मेला मजदूरी करता था। कितने भक्त गिनो, क्या इन सब ने अपना काम धंधा छोड़ा? बोले नहीं, कर तो रहे थे, पर ये मन में, कथा का मतलब क्या है? कथा का मतलब भागना नहीं है, कथा का मतलब जागना है, हृदय में एक जागृति पैदा करना है। ये बात की कि हम कुछ भी करें पर उसका केंद्र हमारे ठाकुर जी है। श्री विल्व मंगल जी कहते हैं, विक्रेतु कामा खिल गोप कन्या मुरारी पादार्पित चित्त वृत्ति दद्यादिकम मोह वशाद वोचद गोविंद दामोदर माधवेति। गोपी कैसा भजन करती है? गोपी सर पे मटके में माखन रख के मथुरा बेचने जा रही है, और जब मथुरा बेचने जा रही है तो जोर जोर से आवाज लगा रही है, अरे सुनो सुनो, कोई माखन ले लो, कोई माखन ले लो। अब बाहर से तो माखन माखन बेचने आई है, पर मन में कौन चल रहा है? गोपी के मन में कौन है? कृष्ण। तो अब जो मन में होगा वो जुबान पर तो आ ही जाएगा, ये आदमी का स्वभाव है। तो जब जोर जोर से कह रही है माखन ले लो, माखन ले लो, तो भूल गई। और बिल्वमंगल जी कहते जोर जोर से कह रही है माधव ले लो, कृष्ण ले लो, केशव ले लो, गोविंद ले लो। जोर जोर से कृष्ण को ही बेचने लगी।
तो संग की एक सहेली बोली, अरे तू बावरी हो गई है, पागल हो गई है, कहीं कृष्ण बेचा जाता है, जरा दिखा तेरे मटके में कहाँ है कृष्ण। तो उसने कहा ले देख। उसने मटका से कपड़ा हटा के सामने वाली को दिखाया, तो सामने वाली ने देखा कि मटके के भीतर कृष्ण बांसुरी बजाता हुआ मुस्कुरा रहा है। अब कोई पूछे कि चलो पहली के आ, पहली तो पावरी थी, पागल थी, पर इसकी आंखों में कौन सा डिफेक्ट था? बोले पहली पागल थी कृष्ण प्रेम में, तो ये वाली भी पागल थी। अगर वो कृष्ण को हर जगह देख सकती है तो ये भी कृष्ण को, इसको हर जगह कृष्ण दिखाई देता। एक बीमारी होती है ना कैटरेक्ट की, मोतियाबिंद की, उस मोतियाबिंद वाले को हर जगह एक छोटी सी डॉट दिखाई देती है, बिंदु दिखाई देती है, तो कहीं भी जाएगा दुनिया में। तो वैसे ही कृष्ण भी उस उस मोतियाबिंद के रोग के जैसा है, जिसकी आंखों में एक बार बस जाए ना, उसको हर जगह कृष्ण ही कृष्ण नजर आएगा, चहु और चारों। और धन्य है वो आंखें। इस दुनिया में, इस पृथ्वी पर वही आंखें धन्य हैं जिनकी आंखों में श्री ठाकुर जी बैठ गए हैं, जिनके चित्त में ठाकुर जी ने घर बना लिया है। उनसे बड़ा धन्य इस संसार में कोई भी नहीं हो सकता, कोई भाग्यशाली नहीं है इस दुनिया में जितना भाग्यवान वो है जिसके नेत्रों में ठाकुर बस गए, जिनको हर जगह नेत्र ना हो। सूरदास जी नेत्र ना होते हुए भी इनको हर हर स्थान पर अपने युगल सरकार दिखाई देते। कथा आती है कि बाबा सूर एक बार गोवर्धन में गिरिराज जी की तलहटी में बैठे बैठे रो रहे थे, कृष्ण को पुकार रहे थे, राधा रानी को पुकार रहे थे, हे प्रभु आप हमें कब दर्शन दोगे, कब से पड़ा हूं आपके इस ब्रजधाम में, आपको कब से पुकार रहा हूं, एक बार तो दर्शन दे दो। खूब रो रो के गा रहे थे भाव। तो वहीं पे सामने आ गई श्री राधा रानी। राधा रानी आई और राधा रानी आकर के नाच रही थी, नृत्य कर रही थी। और नाचते नाचते श्री राधा रानी के पाँव की पायल, श्री राधा रानी आगे नृत्य कर रही थी, ठाकुर जी भी श्याम सुंदर भी वहीं खड़े थे। राधा रानी धीरे धीरे घुंघरुओं की आवाज बजाती बजाती सूरदास जी की तरफ बढ़ती जा रही, बढ़ती जा रही। और ठाकुर जी देख रहे हैं कि सूर के सामने राधा रानी खड़ी और ये अंधा देख ही नहीं रहा, इसको पता ही नहीं बावरे को कि राधा रानी आई है, इसके आज भाग्य खुल गए। तो बड़े चतुर हैं ठाकुर जी, इशारा दे रहे हैं सूर सूरदास को, इशारे में बात कर रहे हैं। इशारे में क्या बोले, अरे राधा रानी आगे मत बढ़ना, ये है ही अंधा पर है बहुत चालू, पांव पकड़ लेगा तो छोड़ेगा नहीं। अब सूरदास एकदम सतर्क हो गए कि कुछ तो इशारा आ रहा है कहीं से। तो सूरदास जी एकदम सतर्क होके कि अब श्री जी हमारी तरफ बढ़े तो हम उनके चरण पकड़ ले। फिर श्री जी बढ़ती जा रही हैं तो फिर श्री कृष्ण इशारा देते जा रहे, अरे आप तो बिल्कुल इसके सामने ही पहुंच गई, अरे अब तो जैसे ही हाथ आगे करेगा तो सामने ही आपके चरण पकड़ लेगा। सूरदास जी समझ गए कि ठाकुर जी इशारा दे चुके हैं। तुरंत सूर बाबा ने कृष्ण राधा रानी के चरण पकड़ लिए। जैसे चरण पकड़े श्री जी एकदम पीछे झटका मार के हटी। तो जैसे हटी तो श्री जी तो हट गई, पर उनकी जो पायल नूपुर वो सूरदास के हाथ में आ गई। वहां से तब तो भाग गई। थोड़ी देर बाद अब अब देखो, अगर श्री राधा रानी के नूपुर नहीं होंगे ना, हमारे ब्रज की जो प्रेम की पद्धति है उसमें श्री राधा रानी के नूपुरों का बहुत महत्व है। ये जो रास आप सुनते हैं ना, ये रास कृष्ण की बांसुरी बजती तब तक है जब तक कानों में कृष्ण को राधा रानी के पायलों की आवाज आती है। नूपुर के बिना रास नहीं हो सकता। तो श्री जी ने कहा पायल तो जरूरी है। तो श्री जी आई सूर बाबा के पास लौट के, ओ बाबा तेरे ढोरे हमारी पायल है, याकू वापस दे दे। बाबा बोले हम कैसे मान ले कि तुम्हारी पायल है? हाँ, एक बात से मानेंगे कि जब इसके संग संग दूसरी वाली जब पायल एग्जैक्ट सेम टू सेम हमको दिखा दोगी तब हम मानेंगे कि आपकी पायल है, तभी हम देंगे, नहीं तो हम नहीं देने। कोई और असली इसका मालिक बाद में हमसे मांगने आ गया तो। श्री जी ने कहा तो ले देख। जैसे श्री जी ने दूसरा कदम बढ़ाया, सूर ने अब की बार चरण कस के पकड़ लिए, पकड़ के बैठ गए, खूब रोए। हे श्री राधा रानी, आपको क्या लगता है मैं अंधा हूं, पांव छुड़ा करके भग जाओगी? नहीं नहीं, इतने इतने जन्मों जन्मों बाद आज आपकी कृपा प्राप्त हुई, ऐसे सूखा मत छोड़ के जाओ। इन आंखों को बस आपका दर्शन चाहिए, केवल आपको देखना। देखो चाहत कमल नयन को,
देखो चाहत कमल नयन को,
देखो देखो चाहत कमल नयन को,
देखो चाहत कमल नयन को,
निस दिन रहत उदासी, निस दिन
निस दिन रहत उदासी,
निस दिन रहत उदासी, अखियां हरि दर्शन की प्यासी, हरि दर्शन की प्यासी, अखियां हरि दर्शन की प्यासी, हरि दर्शन
हरि दर्शन की प्यासी, अखियाँ हरि दर्शन की
मेरी अखियां हरि दर्शन की प्यासी। ये कह कौन रहा है? जिसकी आंख ही नहीं है, जिसके नेत्र नहीं है, वो गा रहा है कि मेरी अखियां हे नाथ आपके दर्शनों की प्यासी हैं। और सच्ची मानिए, ऐसा नहीं है कि केवल सूर ही ऐसे जिनकी आंखें भगवत दर्शन की प्यासी हैं। हम जितने भी जीव हैं ना दुनिया में, हम सबकी आंखों को एक ही चाह है, भगवान के एक बार दर्शन। हम समझ नहीं पाते, हमारी हमें लगता है हमारी आंखों को अभी तृप्ति नहीं हुई। क्यों? क्योंकि उसको कुछ अच्छा देखना बाकी रह गया। हमारी जीभ अभी तृप्त नहीं हुई, हमें ऐसा लगता है अभी इसको कुछ चखना बाकी रह गया, इसलिए कुछ अधूरा अधूरापन है। अभी कानों को कुछ सुनना बाकी रह गया, इसलिए अधूरापन है। पर असल में ये अधूरापन संसार को पाने का नहीं, ये हमारी मति को भ्रम है। असल में ये अधूरापन इसलिए क्योंकि अभी तक हमको ठाकुर जी की प्राप्ति नहीं हुई है, इसलिए ये अधूरापन, इसलिए ये आंखें तरसती हैं, इसलिए ये जिह्वा तरसती। हम समझ नहीं पाते, हमें लगता है शायद धन के कारण हम दुखी हैं, धन का भाव है इसलिए दुख। नहीं नहीं नहीं, ये हमारी बुद्धि की नासमझी है।
संसार की इच्छाओं से हम दुखी नहीं हैं, ये हमें लग रहा है। व्यक्ति जीव का, जीव की आत्मा तब तक रोती है जब तक उस आत्मा को परमात्मा की प्राप्ति नहीं हो जाती, परमात्मा से मिलन नहीं हो जाता, तब तक ये आत्मा अधूरी रहती है, भटकती रहती है, बिलखती रहती है। हम समझ नहीं पाते। ये अधूरापन इसलिए है क्योंकि इन आंखों को चाहिए दर्शन भगवत चरणों का, कानों को चाहिए कान में सुने भगवत आराधना। ये पूर्णता तभी होगी जब जीव भगवान से जुड़ जाएगा। सूर बाबा ने जब रो रो के पुकारा ठाकुर जी को, तो ठाकुर जी ने श्री राधा रानी से कहा अब देर नहीं करनी चाहिए, इस अंधे को दे दो दर्शन श्री जी, अब देर मत करो। और तब श्री राधा माधव दोनों प्रकट हुए, और न बल्कि प्रकट हुए, हाथ फेरा श्री राधा रानी ने सूरदास जी के सर पर, और हाथ फेरते ही सूरदास जो जन्मों का अंधा था, आज सूरदास की आंखों में दृष्टि आ गई और सामने देखा तो राधा माधव दोनों खड़े। सूर निहारता रहा, निहारता रहा, देखता रहा, देखता रहा, देखते देखते फिर आंख बंद कर ली। भगवान बोले, सूर तुझे क्या चाहिए मांग। तो बाबा सूर ने कहा, भगवान जो आंखें दी है ना मुझे, ये अब वापस ले लो। इनका जो काम था आंखों का वो हो गया पूरा, आंखों का काम आपका दर्शन पूरा खत्म। अब अब इन आंखों की आवश्यकता नहीं, जिन आंखों ने तुमको देख लिया उसको दुनिया देखने की कोई जरूरत नहीं। जगत के रंग क्या देखूं, तेरा दीदार काफी है। अब प्रभु ये वापस ले जाओ हमसे, छीन लो। और सूर फिर से दृष्टिहीन हो गए। तो भैया कहने का भाव बस इतना है, केंद्र में ठाकुर जी होने चाहिए बस। बड़े बड़े राजा महाराजा, हम तो दो चार सदस्य पांच सदस्य होंगे घर में, ज्यादा से ज्यादा दस सदस्य दस मेंबर होंगे, उनका परिवार संभालते। राजा अम्बरीश एक राजा होकर के इतने बड़े पद पर होकर के उन्होंने भगवान को प्राप्त कर लिया। तो ये सब जो बहाने हम बनाते हैं ना कि भगवान को पाने के लिए हमारे पास भजन नहीं है, हमारे पास समय नहीं है, ये सब कोरे बहाने हैं।